एक आरंभिक पुरातत्ववेत्ता, एक आरंभिक पुरातत्ववेत्ता से यहाँ अर्थ है कि दक्षिण कछार के एक व्यक्ति ने जो बेबीलोनिया को, जिसका नाम था नेबोपोलासर, नेबोपोलासर, इस व्यक्ति ने लगभग 625 ईस्वी पूर्व में बेबीलोनिया को असीरियाइयों के आधिपत्य से मुक्त कराया। मैं पुनः दोहरा दूं, व्यक्ति का नाम नेबोपोलासर, उसने 625 ईस्वी पूर्व यानी आज से लगभग 2700 वर्ष पूर्व आज से उसने बेबीलोनिया को असीरियाई चंगुल से, असीरियाइयों के आधिपत्य से मुक्त कराया और उनके उत्तराधिकारियों ने कई मंदिरों का निर्माण किया, उसका विस्तार किया और क्षेत्र का भी बड़ा विस्तार किया। तो संस्थापक के बाद आए हुए जो उत्तराधिकारी थे उनका योगदान ये था कि उन्होंने वहाँ पर काफ़ी विस्तार किया क्षेत्र का भी, इसके साथ ही साथ भवन निर्माण में भी, और जो भवन बन रहे थे उनके निर्माण को पूरा किया, नए बड़े भव्य भवन भी बनाए। तब से लेकर यानी 625 से लेकर पाँच सौ उनचालीस ईस्वी तक, ईस्वी पूर्व तक, ईरान के एकेमेडिक लोगों द्वारा विजित किए जाने तक, क्योंकि इसके बाद ईरान से एक ट्राइब आई और उन्होंने हमला किया, जिनका जिनका जो ट्राइब का नाम था एकेमेनिड। इनके द्वारा जब हमला किया और विजित किए गए तो उसके बाद 331 ईस्वी पूर्व में सिकंदर से पराजित होने तक बेबीलोन दुनिया का प्रमुख नगर बना रहा। यानी बेबीलोन की गाथा की यदि बात करें, बेबीलोनिया, बेबीलोन, तो हम देख सकते हैं कि 625 से उसकी शुरुआत होती है, फिर उसका विस्तार होता है, फिर अनेक निर्माण होते हैं, उसके बाद फिर ईरान से एक ट्राइब आती है और उस ट्राइब के से विजित होने के तक और उसके बाद सिकंदर के हमले तक, जो 331 पूर्व में सिकंदर से पराजित होने तक बेबीलोनिया जो है वह दुनिया के सर्वश्रेष्ठ नगरों में माना जाता था, सबसे शानदार शहरों में माना जाता था और उसका स्थान एक प्रमुख स्थान बना रहा।
ये जो बेबीलोनिया क्षेत्र है, ये लगभग 850 हेक्टेयर में फैला हुआ था। यानी विस्तार होते होते इतना हुआ कि शहर का क्षेत्रफल स्वयं में 850 हेक्टेयर के आसपास हो गया, उससे ज़्यादा। और उसकी जो चहार दीवारी थी, ये चहार दीवारी शहर की तिहरी, तीन लेयर उसकी थी सुरक्षा की दृष्टि से। यह इस बात को साबित करता है कि बेबीलोनिया इस सभ्यता के लिए कितना महत्वपूर्ण था। इस चहार दीवारी के अंदर बेबीलोनिया में अनेकों राजमहल बनाए गए, अनेकों मंदिर बनाए गए जो जिनकी मौजूदगी खुदाई के बाद पाए गए साक्ष्यों से बड़ी स्पष्ट होती है। तो इस इतने बड़े क्षेत्रफल में जो राजमहल, बड़े-बड़े मंदिर आदि बनाए गए, उसके साथ ही एक जिगुरात भी बनाया गया। ये जिगुरात एक तरीके से मीनार नुमा था, जो बड़ा सीधा था, सीढ़ियाँ थी उसमें, मीनार नुमा जिगुरात था और उसे बनाया गया। और उसके मुख्य, इसको मूल रूप से एक मुख्य अनुष्ठान केंद्र के रूप में देखा गया, जैसा कि पहले भी आप समझ गए हैं कि जिगुरात उनकी दिनचर्या में कितने महत्वपूर्ण थे। शोभा यात्रा के लिए, इस अनुष्ठान केंद्र तक की शोभा यात्रा के लिए जो रास्ता बना, वह रास्ता भी बहुत विशाल, बहुत सुंदर और बहुत ही शानदार बनाया गया था। एक विस्तृत मार्ग बनाया गया था। इस विस्तृत मार्ग से शोभा यात्रा जिगुरात तक जाती थी, किसी भी समारोह की, किसी भी कार्यक्रम की या राजाओं की। और उस शोभा यात्रा के दौरान जनता जनार्दन मार्ग के दोनों ओर इनका स्वागत करती थी, आदि आदि। ये जो बेबीलोनिया है, ये एक तरीके से व्यापारिक केंद्र भी बन गया था और अनेकों व्यापारिक घराने इस समय यहाँ आकर कार्य करने लगे। और इनका जो दायरा था, बेबीलोन के व्यापारिक घरानों का जो दायरा था, बहुत दूर दूर तक फैला हुआ था। काफ़ी बड़े क्षेत्र में दूसरे देशों में इनका अपना व्यापार होता था, व्यापार चलता था। इसके अलावा इस काल में बेबीलोन ने अनेकों खगोल शास्त्रियों को, खगोलविद को जन्म दिया, गणितज्ञों को जन्म दिया और ये गणितज्ञ और खगोल शास्त्री बहुत प्रसिद्ध हुए, जिनके बारे में आगे पढ़ा जाएगा। पर आपको ये जानना चाहिए कि कुल मिलाकर बेबीलोन का जो माहौल था, जो वहाँ का वातावरण था, वह इन सब के विकास के लिए बड़ा ही सक्षम था, बड़ा ही आ, आ, कहना चाहिए सरल था और ये संभावना सदैव बनी रहती थी कि इस तरीके का आर्थिक विकास, धार्मिक विकास, बौद्धिक विकास और साथ ही वैज्ञानिक विकास, गणितज्ञ और खगोल शास्त्री ऐसा होता रहे। भवन निर्माण में तो निश्चित रूप से बेबीलोन विश्व प्रसिद्ध धरोहर है आज भी। नेबोनिडस स्वतंत्र बेबीलोन का आखिरी शासक था। आ, उसने लिखा है कि उर के देवी देवता ने उसे सपने में दर्शन दिए और उसे सुदूर दक्षिण के उस पुरातन नगर का कार्यभार संभालने के लिए एक महिला पुरोहित को नियुक्त करने का आदेश दिया था। देखिए, कल्पना करिए कि एक प्रसिद्ध शासक को ऐसा महसूस होता है सपने में कि नगर देवता ने उसे कुछ आदेश दिया है और आदेश कुछ इस तरह का है कि इस पुरातन नगर में काम संभालने के लिए एक महिला पुरोहित को नियुक्त किया जाए। उसने लिखा, चूँकि बहुत लंबे समय से उच्च महिला पुरोहित का प्रतिष्ठान भुला दिया गया था, उसके विशिष्ट लक्षणों को कहीं नहीं बताया गया है। मैंने दिन भर उसके बारे में सोचा, आदि आदि। आगे वो लिखता है कि उसे एक बहुत पुराने राजा जिसका शासन काल आज हम 1150 ईस्वी के आसपास माने, उसका पट्टलेख मिला है। पट्टलेख यानी stele S T E L E और उस पर उसने महिला पुरोहित की आकृति भी देखी, अंकित हुई देखी, एक तरीके से एम्बॉस्ड देखी। उस महिला ने, महिला पुरोहित ने आभूषण पहन रखे थे, उसकी अपनी वेशभूषा थी, जिसे नेबोनिडस लिखते हैं, उसने बड़े गौर से देखा, ध्यानपूर्वक देखा और फिर उसने अपनी पुत्री को वैसी ही वेशभूषा से सजाकर, सुसज्जित कर महिला पुरोहित के रूप में प्रतिष्ठित कर दिया। और यह सब क्यों? क्योंकि उसे नगर देवता ने कभी सपने में एक महिला पुरोहित को प्रतिष्ठित करने का एक आदेश दिया था।
अच्छा, नेबोनिडस को लेकर कई किस्से प्रचलित हैं। उसमें से एक किस्सा ये भी है कि नेबोनिडस राजा के पास किसी एक अन्य अवसर पर एक आदमी आया। वो आदमी अपने साथ एक टूटी मूर्ति लाया हुआ था। नेबोनिडस नाम के जो प्रसिद्ध राजा थे, उनके पास एक टूटी मूर्ति लाया और उस मूर्ति का धड़ निकला हुआ था, लेकिन उस पर अक्कड़ के राजा सारगोन का नाम खुदा था। राजा का नाम क्या था? सारगोन। और वो अक्कड़ सभ्यता के राजा थे, साम्राज्य के राजा थे, उनका नाम खुदा हुआ था। मूर्ति का धड़ निकला हुआ था और उसको लाया और उसको उसने नेबोनिडस के सामने रखा। ये जो खारगोन राजा हैं, इसके बारे में नेबोनिडस और तत्कालीन समाज के आ, सब जो बुद्धिजीवी लोग थे वो उसके बारे में जानते थे कि यह एक प्रसिद्ध शासक रहा है जिसने आ, करीब 2370 ईस्वी में शासन भी किया है। ये जानकारी नेबोनिडस को थी। तो जब उसने उस पट्टिका को देखा और उस मूर्ति को जो विखंडित हो चुकी थी, इसका सिर अलग हो चुका था, तो उसने कहा कि महसूस किया कि ये मूर्ति बहुत अहम है, बहुत महत्वपूर्ण है और एक अच्छे शासक की है, इसलिए उसने उसको मरम्मत करने का जिम्मा उठाया। और उसने एक जगह नेबोनिडस ने लिखा है, अपने भाषा में उसने लिखा है कि देवताओं के प्रति भक्ति और राजा के प्रति अपनी निष्ठा के कारण। कितनी अच्छी बात लिखी देखिए कि देवताओं के प्रति अपनी भक्ति और राजा, राजाओं के प्रति अपनी निष्ठा के कारण मैंने कुशल शिल्पियों को बुलाकर इस खंडित सिर को बदलवा दिया है। तात्पर्य यह है कि ये राजा उस समय के, उस काल के, जिसमें नेबोनिडस भी एक था, बड़े सेंसिटिव थे, इनमें समझ थी और इसके साथ ही दूसरों की इज्जत, दूसरों का सम्मान देना भी जानते थे। चाहते तो नेबोनिडस इस बात को टाल सकता था और क्षणभंगुर उस टूटी हुई मूर्ति को एक दरकिनार कर सकता था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। उसने बाकायदा शिल्पकार बुलाए और उसने क्या किया इसको लेकर उसने अपनी बात भी लिखी है। ये इस बात का साक्ष्य है कि नेबोनिडस एक अच्छा शासक रहा होगा।
मंदिरों की जब हम बात करते हैं तो बारंबार ये बात आती है कि मंदिर जो थे वो सभी तरह की गतिविधियों का केंद्र थे और इसकी चर्चा हम कर चुके हैं। इसमें एक बिंदु और है कि मंदिर जो थे वो सिंचाई को भी नियंत्रित करते थे। मंदिर के अधिकारी सिंचाई से निकलने वाले पानी को भी नियंत्रित करते थे, यह उनका एक अतिरिक्त कार्य हुआ करता था। सिंचाई कार्यों में इन मंदिरों की बड़ी विशिष्ट भूमिका होती थी। दक्षिण मेसोपोटामिया, वहाँ जो अच्छी फसल होती थी उसके लिए कुछ नहीं बल्कि समुचित सिंचाई व्यवस्था ही जिम्मेदार थी। वैसे तो दक्षिण मेसोपोटामिया का जो क्षेत्र था वो कुछ चीज़ों के लिए बड़ा बदनाम था, जैसे पत्थर वहाँ उपलब्ध नहीं थे, वहाँ अन्य कुछ चीज़ें उपलब्ध नहीं थी, अन्य संसाधन नहीं थे, लेकिन फसल बड़ी अच्छी थी और इसकी व्यवस्था, इसकी व्यवस्थापन का कार्य मंदिर के लोग करते थे। वहाँ पे उन्होंने बड़ा ध्यान रखा कि असल फस, दक्षिण मेसोपोटामिया में फसल अच्छी हो और उसके लिए सिंचाई की समुचित व्यवस्था हो। साथ ही साथ नहरें भी बनाई गई और इन नहरों को आवश्यकतानुसार विभिन्न क्षेत्रों में फैलाया गया। इसमें से जो पानी जाता था, इस पानी को रेगुलेट करने का काम मंदिर के अधिकारी करते थे, खेतों पर पानी पहुंचाने का काम, और इस बात का ध्यान रखते थे कि ये पानी व्यर्थ न जाए, साथ ही साथ सूखा न पड़ जाए। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि मंदिरों का सिंचाई व्यवस्था में भी एक बहुत अहम कार्य था। इस बात का हमको ध्यान रखना होगा कि इस तरह की व्यवस्था में यह आवश्यक है कि सामूहिक प्रयास हो और साथ ही श्रम का समुचित उपयोग हो। मालूम पड़ा हम नहर से पानी तो छोड़ दिए, लेकिन वहाँ दूसरे एंड पर जिनको पानी दिया जा रहा है वो लोग स्वयं अभी तैयार नहीं है, वहाँ श्रम तैयार नहीं है। ऐसे में पानी व्यर्थ हो जाएगा। दूसरी ओर इसके उल्टा वहाँ किसान तो तैयार बैठे हैं, पानी की प्रतीक्षा कर रहे हैं और किसी कारणों से पानी वहाँ भेजा नहीं जा रहा है या पानी नहीं आ रहा है, यह भी व्यर्थ है। तो इस प्रकार सामूहिक प्रयास, समग्र प्रयास, इंटीग्रेटेड होलिस्टिक अप्रोच और उसके साथ श्रम, इसका सम्मान, ये उस समय बखूबी इस बात का ध्यान रखा जाता था और इसकी आवश्यकता को महसूस किया जाता था। एक प्रसिद्ध इतिहासकार रॉबर्ट एडम्स रॉबर्ट एडम्स लिखते हैं कि सिंचाई के पानी का वितरण मंदिर के अधिकारियों द्वारा होता था। कब कौन सा पानी कितना भेजा जाए, इसकी व्यवस्थापन की ज़िम्मेदारी मंदिर के अधिकारियों की थी और मंदिर की देखरेख के काम के लिए जो आवश्यक श्रम शक्ति लगती थी, वह भी बड़ी संगठित तरीके से की जाती थी, ऐसा रॉबर्ट एडम्स ने लिखा है तत्कालीन सभ्यता को लेकर। भूमि उपजाऊ थी, लेकिन उत्पादन ऐसा कुछ निश्चित नहीं था। कम ज़्यादा उतार चढ़ाव होता रहता था। कृषि संकटों से घिरे रहते थे। कई तरह की दिक्कतें आती थी, चाहे नदी की बाढ़, चाहे मौसम बदलाव, चाहे अकाल या कीड़ों का आना। फरात नदी कभी कभी फ़सलों को पानी से भर देती और कभी खेत सूखे भी रह जाते थे। तो यानी मौसम की मार का असर उस समय भी स्पष्ट रूप से दिखता था और भूमि की उपजाऊ होते हुए भी कई बार दिक्कतों का सामना करना पड़ा। नीचे के जो गाँव थे, उनमें पानी बहुत कम पहुँचता था और परिणाम क्या होता था कि इन नीचे के गाँव में पानी को लेकर जब तब झगड़े होते रहते थे और झगड़ों में जीतने पर मुखिया सारा सामान अपने साथियों को बांट देता था। ये एक बड़ी अजीब परंपरा थी। उपज का एक हिस्सा देवी देवताओं पर चढ़ता था और जैसा पहले बताया, पुजारियों का उपज पर काफ़ी नियंत्रण होता था। उपज का एक हिस्सा सैन्य वर्ग को दिया जाता था। ये पुजारी जो थे, ये इसी उपज के बल पर अपनी आय को मज़बूत करते थे और मात्र आर्थिक आय नहीं, बल्कि अपना सामाजिक स्तर भी मज़बूत करते थे। इसी तरह अतिरिक्त उपज, सिंचाई की आर्थिक क्रियाकलाप से ये राजनैतिक शक्ति अपने हाथों में केंद्रित करते रखते थे। ये इन पुजारियों का एक बहुत अहम गुण था कि आर्थिक क्रियाकलाप और साथ ही राजनीतिक शक्ति दोनों को अपने तक बाँध के रखना, अपने तक केंद्रित रखना।
राज्य गठन के विभिन्न तत्व जैसे विधि, बंधुत्व, नौकरशाही, सेना, ये सब मंदिरों से संबंध थे। सबका संबंध मंदिरों से था। यानी पूरा राज्य जो है वह मंदिर केंद्रित होता था, पूरा शासन मंदिर केंद्रित होता था। मंदिर किसी राज्य की सभी गतिविधियों की धुरी थी और मंदिरों की बढ़ती शक्ति में सुमेरिया राज्य के निर्माण में सहयोग किया और परिणाम क्या हुआ कि राजनीतिक सत्ता मंदिरों से अलग होकर अब राजमहल में केंद्रित हो गई। तो ये एक समय के साथ साथ हम परिवर्तन देखते हैं। एक पुराकालीन पुस्तकालय उस समाज में, उस काल में, जिस काल की हम चर्चा कर रहे हैं, मैं बारंबार इस बात को स्मरण दिला रहा हूं आपको कि हम चर्चा कर रहे हैं आज से लगभग 5000 वर्ष पूर्व की बातों को, 4000 से 5000 वर्ष पूर्व की बातों का हम जिक्र कर रहे हैं। और उस समय अब मंदिरों के अलावा अब हम चलते हैं थोड़ा उस पुस्तकालय के बारे में जानने। ये उस समय भी, उस समय के राजा, उस समय के विद्वान, विद्वान गण पुस्तकालय की कल्पना से वाकिफ थे और उनके पास पुस्तकालय होता था। एक तरीके से लौह काल था, लौह युग था, और लौह युग में उत्तरी प्रदेशों के असीरियाई लोगों ने एक जब साम्राज्य की स्थापना की वहाँ पर, तो जो लगभग 720 से 610 ईस्वी पूर्व, 720 ईस्वी पूर्व से 610 ईस्वी पूर्व तक के काल की बात कर रहे हैं, तो उस समय ये जो साम्राज्य था असीरियाई, अपने उत्तुंग शिखर पर था, अपने चरमोत्कर्ष पर था। इसका सर्वश्रेष्ठ काल यही 720 610 ईस्वी माना जा सकता है। और ये जो साम्राज्य था असीरियाइयों का, ये इजिप्त, मिस्र तक फैला हुआ था, यानी काफ़ी विस्तार हो चुका था। और राज्य अर्थव्यवस्था उन दिनों बिल्कुल लूट मार की हो चली थी। उसके अलावा लूट मार का अर्थ ये हुआ कि जो अधीनस्थ कर्मचारी थे, जो अधीनस्थ लोग थे, प्रजाजन के लोग, उन पर दबाव बनाकर बहुत सारी चीज़ें उनसे ली जाती थी और यही लूट मार कह सकते हैं। बहुत सारी चीज़ों से अर्थ है जैसे खाद्यान्न, इसके अलावा आभूषण आदि आदि।
प्रजाजनों को दबाए रखना, उन पर अपना वर्चस्व बनाए रखना, ये एक परंपरा हो चली थी। जब विकास होता है और विकास अपनी चरम सीमा पर पहुँचता है, उसके बाद ह्रास होता है, गिरावट आती है और उस काल में ये सब बुराइयाँ दिखने लगती हैं जिसकी चर्चा अब हम कर रहे हैं। और उसी में ये लूट मार वाली बात, पशुधन, साथ ही धातु, शिल्प के सामान, ये एक तरीके से बेगार और नजराना के रूप में लिया जाता था, दबाव बनाकर सामान्य जनता से। बड़े-बड़े असीरियाई शासक जो बाहर से आकर यहाँ बसे थे, ये शासक बेबीलोनिया को उच्च संस्कृति का केंद्र मानते थे और इसी उच्च संस्कृति के केंद्र का ये हश्र होता था कि जहाँ पर हम इस तरह की बुराइयाँ भी देखने लगे। लेकिन ये तय है कि जब बेबीलोनिया अपने चरमोत्कर्ष पर था तो वहाँ पर वह एक, एक अपने तरीके का एक अनोखा शहर था, एक बहुत समृद्ध मानसिक रूप से, बौद्धिक रूप से, सांस्कृतिक रूप से एक बहुत समृद्ध शहर था। सो लौह युग, लूट मार, शहर की समृद्धता, साम्राज्य का विस्तारित क्षेत्रफल, उसके साथ वहाँ पर पुस्तकालय की बात। इनमें से एक आखिरी राजा असुरबनीपाल, जो छह सौ अड़सठ ईस्वी पूर्व से 627 ईस्वी पूर्व तक शासन किया, उसने उत्तर में स्थित अपनी राजधानी निवेह में एक विशालकाय पुस्तकालय की स्थापना की, पुस्तकों का अंबार लगा दिया और उस पुस्तकालय में विभिन्न विषयों की पुस्तकें थी, जैसे इतिहास, महाकाव्य, शकुन साहित्य, ज्योतिष विद्या, स्तुतियाँ और कविताओं की पट्टियाँ। इन सबको उसने इकट्ठा करने का बहुत प्रयास किया असुरबनीपाल ने, और उसमें काफी हद तक सफल भी रहा। अपने लिपिकों को, जो लोग उसका कार्य करते थे लिखने का, उसको उसने तो दक्षिण में भेजा ताकि वो पुरानी पट्टिकाओं का पता लगाएँ, उसकी खोजबीन करें और उसको इकट्ठा करें।
क्योंकि उसका मानना था कि दक्षिण में लिपिकों को विद्यालयों में पढ़ना लिखना सिखाया जाता था और जहाँ उन्हें दर्जनों की संख्या में पट्टिकाओं की नकलें तैयार करने के लिए काम दिया जाता था। इसलिए पूरी संभावना है कि इस क्षेत्र में बहुत पट्टिकाओं का भंडार मिलेगा और ये हमारे काम आएगी। बेबीलोनिया में भी ऐसे नगर थे जो पट्टिकाओं के विशाल संग्रह तैयार किए जाने और पाए जाने के लिए बड़े मशहूर थे। दूसरे शब्दों में पट्टिकाओं का बड़ा अहम रोल था और पट्टिकाएँ बड़ी मात्रा में बनाई जाती थी, बड़ी मात्रा में संकलित की जाती थी। यद्यपि लगभग 1800 ईस्वी पूर्व के बाद सुमेरियन भाषा जो है वो एक बोली के रूप में कम जाने लगी या बंद हो गई, लेकिन विद्यालयों में वहाँ इसकी शब्दावलियाँ, इसकी संकेत सूचियाँ, द्विभाषी यानी सुमेरी और आपको याद होगा मैंने एक अक्कदी भाषा का जिक्र किया था, इनकी पट्टिकाओं आदि के माध्यम से अभी भी पढ़ाई की जाती थी। सामान्य बोलचाल में भले ये भाषा लुप्त प्राय हो चली थी, लेकिन अध्ययन अध्यापन के क्षेत्र में ये भाषा अभी भी प्रचलित थी। इसीलिए 650 ईस्वी पूर्व में भी और 2000 ईस्वी पूर्व तक पुरानी कीलाकार अक्षरों में लिखी पट्टिकाएँ पढ़ी और समझी जा सकती थीं। और असुरबनिपाल के जो आदमी थे, उसके जो अधिकारी थे, उसके मातहत जो काम करते थे, वे इन पुरानी पट्टिकाओं और उनकी प्रतिक्रियों को कहाँ खोजा और प्राप्त किया जा सकता है ये जानते थे, इससे वाकिफ थे। एक तरीके से उनका एक अंदाज था कि ये जो प्रतिकृतियाँ हैं और पट्टिकाएँ हैं ये कहाँ मिल सकती हैं, इनकी संभावनाएँ कहाँ हैं, इसको पता लगाने में ये लोग निपुण थे। गिलगमेश जो एक बड़े प्रसिद्ध लेखक हैं, उनके महाकाव्य जैसी महत्वपूर्ण पट्टिकाओं की प्रतियाँ तैयार की गई। इस काल में जहाँ एक तरफ ये सब बुराइयाँ थी जिसका जिक्र हुआ, वहीं दूसरी ओर इसी काल में हम देखते हैं कि साहित्यिक गतिविधियों में भी काफ़ी दखल रहा। यद्यपि पुनः स्मरण कराना चाहूँगा आपको कि इस काल के लोग उतने पढ़े लिखे नहीं थे जैसा मैंने बताया है पूर्व में, क्योंकि शायद लिपि भी बड़ी कठिन थी, समझ भी कठिन थी, लेकिन फिर भी जो महाकाव्य लिखे गए, जैसे गिलगमेश का महाकाव्य, उसकी जो पट्टिकाएँ बनी, इन महत्वपूर्ण पट्टिकाओं की प्रतियाँ तैयार की गई ताकि किसी स्थिति में यदि ये पट्टिकाएँ नष्ट हो जाएँ या लुप्त प्राय हो जाएँ तो प्रतियों के रूप में इनकी अन्य पट्टिकाएँ उपलब्ध रहें। यह इस बात की ओर इशारा करता है कि तत्कालीन राजा शासन साहित्य के प्रति गंभीर था। प्रतियाँ जो तैयार करते थे इन पट्टिकाओं की, वे तैयार करने के बाद उसमें अपना नाम लिखते थे और साथ ही उसमें नीचे तिथि भी लिखते थे। पट्टिकाओं में आप देखेंगे कि कुछ पट्टिकाओं में नाम है और तिथि भी है, ये निर्माताओं के नाम हैं। सो इस प्रकार इन पट्टिकाओं का बड़ा महत्व हुआ करता था और कुछ पट्टिकाओं के अंत में असुर बनिपाल का उल्लेख भी मिलता है। हो सकता है कि इन पट्टिकाओं के निर्माण में असुर बनिपाल ने विशेष रुचि ली होगी या किसी तरह का आदेश दिया होगा या असुर बनिपाल ने किसी कारणों से चाहा होगा कि उसमें उसका नाम दर्ज हो। मैं असुर बनिपाल, ब्रह्मांड का सम्राट, असीरिय का शासक, जिसे देवताओं ने विशाल बुद्धि प्रदान की है, जिसने विद्वानों के पांडित्य के गूढ़ ज्ञान को प्राप्त करने में सफलता प्राप्त की, मैंने देवताओं के बुद्धि विवेक को पट्टिकाओं पर लिखा है और मैंने पट्टिकाओं की जाँच की स्वयं और इन्हें संग्रहित किया है। मैंने उन्हें निनवे स्थित अपने इष्ट देव नाबू के मंदिर के पुस्तकालय में भविष्य में उपयोग के लिए रख दिया, अपने जीवन के लिए, अपनी आत्मा के कल्याण के लिए और अपनी शाही सिंहासन की नींव को मजबूत बनाए रखने के लिए। उससे भी महत्वपूर्ण कार्य था कि इन पट्टिकाओं की सूची को तैयार करने का। सूची कैसे बने? पट्टिकाएँ तो इतनी सारी विभिन्न तरीकों की, लेकिन इनका वर्गीकरण होना, इनकी सूची तैयार करना, ये भी एक बहुत बड़ा अहम कार्य हुआ करता था। इसके लिए जो तरीका अपनाया जाता था वो कुछ ऐसा था जो बड़ा रुचिकर है कि एक टोकरी में कई पट्टिकाएँ रख दी एक तरह की, जिसका या विषय वस्तु एक हो, या जिसका काल एक हो, या जिस, जो किसी एक खास व्यक्ति के लिए हो, किसी एक खास बात के लिए हो, और या किसी व्यक्ति के द्वारा बनाई गई हो पट्टिकाएँ तो इस तरह टोकरियों में रख दिया जाता था और उन टोकरियों में लिख दिया जाता था विषय का नाम और कुछ अन्य जानकारी टोकरी के बाहर। एक उदाहरण है कि इसमें एक टोकरी जिसमें पट्टिकाएँ थी, उसमें मिट्टी के लेबल से ये जैसे अंकित किया गया कि असंख्य पट्टिकाएँ भूत प्रेत निवारण विषय पर, बड़ा रोचक है। भूत प्रेत निवारण विषय पर असंख्य पट्टिकाएँ, ऐसा एक टोकरी में लिखा गया। किसी दूसरी टोकरी में कुछ अन्य बात लिखी गई। किसी तीसरी टोकरी में लिखा रहता था, अमुक व्यक्ति के द्वारा, फला फला व्यक्ति के द्वारा बनाई गई पट्टिकाएँ आदि आदि। तो इस प्रकार वर्गीकरण एक बड़ा अहम कार्य था और वर्गीकरण ने इस कार्य को इतिहासकारों के लिए बड़ा सरल कर दिया कि उससे वह इतिहास का निर्माण कर सके, तत्कालीन इतिहास का। असुर बनीपाल का जो पुस्तकालय था, जिसके लिए वो बड़ा प्रसिद्ध है, उसके पुस्तकालय में बहुत बड़ी संख्या में पुस्तकें थीं। मूल ग्रंथ का बड़ा संकलन था। ऐसा कहा जाता है कि उसके पुस्तकालय लाइब्रेरी में एक हजार मूल ग्रंथ थे और लगभग तीस हजार पट्टिकाएं। कल्पना करिए कितना विशाल रहा होगा। तीस हजार पट्टिकाओं का वर्गीकरण करके उनको अपने पुस्तकालय में समायोजित करना और उचित स्थान देना और इसके साथ ही एक हजार मूल ग्रंथ, इनका विषयानुसार वर्गीकरण करके उसने अपने पुस्तकालय में रखा था। असुर बनीपाल इसलिए भी बड़ा प्रसिद्ध हुआ।